Hello friends, today we are going to understand question number 9, जो कि हमारे previous paper का question number 9 है, जो कि एक compulsory short question है, जो question number 8 है, क्योंकि वो long question में भी आया है, तो पहले मैं उससे कोई solve करती हूँ, determine the minimum value of the cost function, तो यहाँ पे हमने minimum value of the cost function निकालनी है, तो यहाँ पे हमें c की value दी हुई है, जो कि total cost है, q2 minus 4q plus 100, तो अब हम जो cost है, उसका differentiation करेंगे with respect to q, तो यह आजाएगा q2 minus 4q plus 100, तो यहाँ पे इसका जो differentiation आएगा, क्योंकि q2 का यह 2q हो जाएगा, क्योंकि जो इसकी power होती है, वो आगे आजाती है, 2 minus 1 which is equal to 1, तो q की value उतनी रहेगी, q minus 4q जो है, वो 1 minus 1 0 हो जाएगा, तो वो 1 q 0 की value 1 है, तो यहाँ पे आजाएगा 2 q minus 4, तो जो constant होता है, उसकी differentiation 0 होती है, तो यहाँ पे जो हमारा first differentiate है, वो है 2 q minus 4, तो यहाँ पे हम इसको 0 के equal put कर देते हैं, वहाँ पे हम q की value निकाल लेते हैं, 2 q minus 4 is equal to 0, तो हमने पूरी equation को 2 से divide कर दिया, तो q is equal to 2, तो यहाँ पे हमारा q आजाता है 2, फिर उसके बाद हम second differentiation निकालते हैं, 2 q minus 4, तो यह आजाती है, क्योंकि constant की हमेशा जो differentiation होती है, वो 0 होती है, तो यहाँ पे यह 2 आजाती है, तो यहाँ पे हम देखते हैं, कि हमारा जो है, यह जो 2 value होई है, यह positive है, sign change नहीं हुआ, यह more than 0 है, तो यह minimum value है, क्योंकि अगर positive से minus हो जाता है, तो वो maximum value होती है, तो यह change नहीं हुआ, हमारा जो 2 है, वो positive है, और यह 0 से जादा है, तो it means कि यह minimum value है, तो cost हमारी minimum होती है, जब हमारे q की value जो है, वो 2 होती है, तो अब हम पूरी equation के अंदर, जो है, 2 की value डाल देंगे, 2 का square minus 4 into 2 plus 100, तो यह आजाएगा 4 minus 8 plus 100, 100 और 4 जो है add हो जाएगे, तो 104 minus 8, यह आजाएगा 96, तो c की value, टोटल cost की value जो है 96 है, जब q की value जो है 2 है,